जिज्ञासु नमस्कार, आपको स्वागत है डॉक्टर पवन शुक्ला एजुकेशनिस्ट नामक यूट्यूब चैनल पर। हम गिनतारा पढ़ रहे हैं गणित, जो कक्षा पाँच की पुस्तक है, क्योंकि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित जो प्राथमिक विद्यालयों की पुस्तकें हैं वो वास्तव में एक बहुत ही बेहतरीन पुस्तकें हैं, जिसमें अभिक्रमित अनुदेशन का यानी स्वयं अध्ययन का जो प्रयास किया गया है बहुत ही सराहनीय है। तो इस पुस्तक को आपको जानते ही हैं कि ऑनलाइन उपलब्ध है, तो इस समय ऑनलाइन ही पढ़ना है। तो आज का जो हमारा प्रकरण है वो पंद्रहवां पाठ इसका है, जिसका नाम है त्रिभुज। आज हम पंद्रहवें पाठ तक पहुंच गए हैं। इस तरह से TRIANGLE जिसे कहते हैं, TRIANGLE यानी आपने अभी इसके पहले जो पाठ को पढ़ा है उसमें एंगल को पढ़ा है। तो TRIANGLE का मतलब त्रिभुज, यानी जिसकी तीन भुजाएं होती हों, यानी वो तीन कोण होते हों। तो नीचे दिए गए चित्रों को देखना है आपको और देख करके बताना है कि त्रिभुज कौन सी है, त्रिभुजाकार आकृतियाँ कौन कौन सी हैं। तो जिसमें तीन भुजाएं हों वो त्रिभुज है। ये त्रिभुज है, ये भी नहीं है, ये भी है। तो दो आकृतियां हैं जो कि तीन भुजाएं हैं। ये बारकोड स्कैनर आप दीक्षा ऐप के सारे देख करके बेहतर ढंग से सीख सकते हैं। तो आओ देखें समझें क्या है। यहाँ तीन बिंदु क ख ग है, एक सीध में नहीं है। इन तीन बिंदुओं को आपस में रेखा खंडों से जोड़ेंगे तो एक बंद आकृति, एक त्रिभुज है। इस त्रिभुज में तीन भुजाएं हैं। हम यहाँ लिखते जाएं ज़्यादा बेहतर रहेगा, क ख और ग। मान लीजिए एक बिंदु यहाँ क है, एक बिंदु यहाँ ख है, एक बिंदु यहाँ ग है। अब तीनों को मिला देंगे तो क्या बना, ये त्रिभुज बना। यहाँ तीन भुजाएं हैं, साथ ही इसके तीन कोण भी हैं, क्योंकि तीन भुजाएं तीन जगह मिल रही हैं तो तीन कोण बने हैं। ये बंद आकृति है जिसमें तीन भुजाएं हैं, यानी आप त्रिभुज के लिए दो बातें अनिवार्य हो गई। यहाँ पर आप जान गए कि एक तो बंद आकृति हो और दूसरी बात है कि आ, इस पे जो है तीन भुजाएं भी होनी चाहिए। तो इसे जानते हैं, त्रिभुज की तीन भुजाओं से घिरा जो क्षेत्र है उसे अंतः क्षेत्र कहा जाता है। इसका जो अंदर वाला क्षेत्र है ये अंतः क्षेत्र कहा जाएगा। तो अंतः क्षेत्र के जो त्रिभुज का बाहर का संपूर्ण क्षेत्र है त्रिभुज का बाह्य क्षेत्र कहलाता है। ये जो बाहर का संपूर्ण क्षेत्र आप देख रहे हैं, इसके बाहर वाला वो क्या कहला रहा है, वह बाह्य क्षेत्र कहला।
तो ये जो त्रिभुज के बाहरी क्षेत्र को जो है, यह जो त्रिभुज है आप देख रहे हैं, इसके जो बाहरी क्षेत्र है उसको जो है बाह्य क्षेत्र त्रिभुज का कहा जाता है। यानी त्रिभुज के बाहर का जो क्षेत्र होता है उसे बाह्य क्षेत्र कहा जाता है। और जो इसके अंदर का क्षेत्र होता है, यानी जो ये लाइन की गई है, वह अंतः क्षेत्र कहलाता है, वो अंतः क्षेत्र कहलाता है। तो इसको आप देखिए कैसे बनता है। आगे चलिए, स्वयं आपको करना है। त्रिभुज क ख ग के अंतः क्षेत्र में स्थित बिंदु आपको बताने हैं। ये आप बताइए कि अंतः क्षेत्र यानी जो अंदर है और बाह्य क्षेत्र माने जो बाहर है। त्रिभुज के अंतः क्षेत्र में कौन कौन से बिंदु हैं और त्रिभुज के बाह्य क्षेत्र में कौन कौन से बिंदु हैं, इसे आपको बताना है। इसे आप बताइए। इसके बाद सोचिए कि यदि भुजा क ख या भुजा ख ग या भुजा क ग पर कोई बिंदु हो तो किस क्षेत्र के अंतर्गत आएगा, तो ये बताइएगा। बिंदु क ख ग त्रिभुज पर स्थित बिंदु होंगे और इनकी गणना न अंतः क्षेत्र में होगी न बाह्य क्षेत्र में होगी। अगर इस पर, इस पर और इस पर, इस पर, इस पर, इस पर कहीं कोई बिंदु का आता है तो वो त्रिभुज के, त्रिभुज पर स्थित बिंदु हैं, न कि वे किसी बाह्य क्षेत्र में होंगे न तो आंतरिक क्षेत्र में होंगे। त्रिभुज के शीर्ष भुजाएं और कोण क्या होती हैं, ये प्रकरण है। बिंदु क ख ग त्रिभुज के तीन शीर्ष हैं। बिंदु क और ख को, जो बिंदु क और ख को रेखाखंड द्वारा मिलाने पर ख क ख मिलती है। इसी प्रकार बिंदु ख और ग से मिलाने पर ख ग और बिंदु क और ग से क ग प्राप्त होती है। इस प्रकार त्रिभुज में तीन कोण ये प्राप्त हुए, जो हमने कहा आपको कि एक त्रिभुज है तो उसके तीन कोण होंगे और वह बंद आकृति होगी, तो ये तीनों कोण प्राप्त होते हैं। ये तो कोण शीर्ष पर बना कोण हो गया ग क ख, और जो शीर्ष ख पर बना कोण हो गया क ख ग, और शीर्ष ग पर बना कोण हो गया क ग ख। आप कोण को लिखना जान गए हैं। तो इस तरह से ये अंतः कोण कहलाते हैं। ये त्रिभुज के अंदर तीनों हैं इसलिए ये अंतः कोण कहलाते हैं। अब स्वयं आपको करना है, चित्र में दिए गए त्रिभुज की भुजाओं, शीर्षों और अंतः कोणों के नाम लिखना है। इन तीनों त्रिभुजों को देख लीजिए, इसके भुजाओं, शीर्षों और अंतः कोणों को आपको नाम देना है, दीजिए। उसके बाद त्रिभुज की दो भुजाओं के योग की तीसरी भुज, योग की तुलना तीसरी भुजी से कर, भुजा से कैसे की जाती है। कोई त्रिभुज दिया गया है क ख ग, एक त्रिभुज यहाँ दिया गया है क ख ग, क ख और ग दिया गया है। एक भुजा की लंबाई है पाँच सेंटीमीटर और एक भुजा की लंबाई है छः सेंटीमीटर एक भुजा की लंबाई है सात सेंटीमीटर। तो यहाँ जो है कह रहा है कि भुजा क ख धन भुजा ख ग यानी क ख पाँच सेंटीमीटर धन ख ग यानी छः सेंटीमीटर, कितना हो गया ये? ये हो गया ग्यारह। तो दोनों मिलाने से ये क्या है, तीसरी भुजा से बड़ा है। और ऐसे ही आप ख क ग और ख ग जोड़ लेंगे, क ग यानी सात सेंटीमीटर, उसके बाद ख ग यानी छः सेंटीमीटर, तो कितना आ गया, तेरह आ गया। ये तीसरी भुजा से दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा है। तो त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं की लंबाइयों का योगफल तीसरी भुजा की तीसरी भुजा की लंबाई से अधिक होता है। ये ज्ञात हो गया आपको। दिए गए त्रिभुज क ख ग में किन्हीं दो भुजाओं की लंबाइयों का अंतर निकालकर तीसरी भुजा से तुलना करेंगे तो वहाँ भी आप देख लीजिए दो भुजाओं का अंतर सात ऋण छः एक हो गया, ये तीसरी भुजा से बड़ा हो गया, ठीक, तीसरी भुजा से छोटा हो गया, सॉरी ये छोटा है। ऐसे ही आप फिर देख सकते हैं छः में से पाँच घटाएंगे तो वो जो आ रहा है सात से एक आ रहा है, वो एक जो है सात से छोटा है, यानी कि त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं की लंबाई का अंतर तीसरी भुजा से कम होता है। त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल कैसे देखते हैं, इसके बारे में बात हो रही है शिक्षक और राजू के बीच। शिक्षक कह रहे हैं कि राजू त्रिभुज के तीनों अंतःकोण कौन कौन से हैं, तो क ख और ग ये तीनों कोण हैं। तो इनकी माप क्या होंगी ये बताना है। तो इनकी माप को मापने के लिए आप चांदे प्रकार की सहायता से नापेंगे। तो मान लीजिए मापने पर क का मान आता है पचपन अंश, ख का मान आता है पैंतालीस अंश और ग का मान आता है अस्सी अंश। तो ये तीन अंश तीनों आ गए इसके मान, तो तीनों का योग कर लीजिए तो कितना हो गया, पचपन धन पैंतालीस धन अस्सी, कितना होगा जोड़िए, शून्य पाँच पाँच दस का शून्य हो गया, छः पाँच ग्यारह आठ, छः पाँच छः पाँच पाँच पैंता पचपन पैंतालीस और अस्सी, कितना आया देखिए, पाँच पाँच दस तो छः चार दस आठ अट्ठारह, कितना आया एक सौ अस्सी अंश। तो ये बात कंफर्म हुई कि किसी भी त्रिभुज के तीन अंतःकोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी अंश होता है। अब आपको स्वयं करना है, ये तीनों त्रिभुज दिए गए हैं, इनके अंतःकोणों को मापना है और माप करके अलग-अलग अंतःकोणों को माप करके इनका योगफल आपको बताना है। त्रिभुज के प्रकार क्या होते हैं? त्रिभुज के प्रकार भुजाओं के आधार पर त्रिभुज के जो प्रकार हैं उसको पहले देखते हैं। तो पहला प्रकार जो दिया गया है आपकी पुस्तक में वह प्रकार है समबाहु प्रकार। समबाहु त्रिभुज का मतलब इक्विलैटरल TRIANGLE, यानी समबाहु। आप इसके शब्द से ही देख के जान सकते हैं, समबाहु का मतलब है जिसकी भुजाएँ समान है, तीनों भुजाएँ जिसकी समान हो वो समबाहु त्रिभुज कहलाता है। ऐसे त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएँ समान हो समबाहु त्रिभुज कहलाता है। समबाहु का मतलब सभी भुजाएँ बराबर। समद्विबाहु, समद्विबाहु का मतलब ऐसे त्रिभुज जिनकी दो भुजाएँ, बाहु मतलब भुजा होता है, दो भुजाएँ समान होती हैं उनको समद्विबाहु त्रिभुज कहा जाता है। जैसे एक चित्र बनाया गया क ख ग, ये तीन क ख और क ग की लंबाई मापी गई तीन तीन सेंटीमीटर है। अगर इस दोनों की लंबाई तीन तीन सेंटीमीटर, एक त्रिभुज यहाँ बनाया जिनकी तीनों की लंबाई तीन है, एक यहाँ है तीन तीन सेंटीमीटर, तो ये समद्विबाहु त्रिभुज हो जाएगा। यानी ऐसे त्रिभुज जिनकी दो भुजाएँ समान हो तथा एक भुजा अलग लंबाई को, उन्हें समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। विषमबाहु त्रिभुज कौन सा होता है? विषम, विषमबाहु का मतलब है कि ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएँ असमान हो, कोई भुजा एक दूसरे की लंबाई के बराबर न हो। तो ये त्रिभुज दिया गया है, तो इसमें क ख ग दिया गया है और इसकी माप को आप नापेंगे तो पहले की लंबाई मान लीजिए क ख की आ गई पाँच सेंटीमीटर, क ग की आ गई तीन सेंटीमीटर और ख ग की आ गई चार सेंटीमीटर। तो ये तीनों भुजाएँ देख रहे हैं आप अलग अलग हैं। ऐसे त्रिभुज जिनकी प्रत्येक भुजा की लंबाई असमान हो उसे विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। विषमबाहु का मतलब होता है असमान भुजाएँ, यानी जो त्रिभुज है उसकी भुजाएँ असमान हो। अब आपको स्वयं करना है, यहाँ आपको बताना है इस चार्ट से कि ये एक त्रिभुज का कौन सा प्रकार है। इसको देख लीजिए, इस चार्ट को आपको स्वयं भरना है, करके बताइए मुझे कि कौन सा त्रिभुज समबाहु है, कौन सा समद्विबाहु है और कौन सा विषमबाहु है। त्रिभुज के प्रकार कोणों के आधार पर कैसे होते हैं? जो कोणों का आधार, देखिए भुजा और कोण दो ही चीजें हैं जिससे त्रिभुज का निर्माण होता है। तो कोणों के आधार पर जो होती है त्रिभुज के प्रकार को, उसको आप देखें तो जितने कोण होते हैं उसी के हिसाब से चलेगा। ये कोण आप पढ़ चुके हैं। तो कोणों के कोणों के आधार पर त्रिभुज का प्रकार, हाँ, कोणों के आधार पर जो त्रिभुज का प्रकार होता है उसको देखिए। तो सबसे पहले तो न्यून कोण त्रिभुज होता है। न्यून कोण त्रिभुज क्या होता है इसको देखिए। न्यून कोण त्रिभुज, न्यून कोण त्रिभुज का मतलब ये चित्र बनाया गया है, शिक्षक इसमें समझा रहा है। रितिका देखो, चित्र क में बने त्रिभुज के प्रत्येक अंतः कोणों की माप निकालो। तो अ का तीस अंश आया, ब का पचहत्तर अंश आया, स का पचहत्तर अंश आया। हमने देखा कि इन त्रिभुज, इस त्रिभुज में अंतः कोण नब्बे से कम हो। अंतः कोण जो है, कोई भी कोण, अंतः कोण ये होता है जो तीनों का अंदर वाला कोण है, जब वह कोण अंतः कोण इसका नब्बे डिग्री से कम होगा तो वो न्यून कोण कहलाएगा।
और समकोण त्रिभुज कौन सा है? समकोण त्रिभुज कौन सा होता है? ऐसा त्रिभुज जिसमें कोई भी एक कोण उसका समकोण हो। जैसे ये है तो इसमें एक कोण समकोण है तो ये समकोण त्रिभुज कहलाता है। ये उदाहरण दिया गया है, इसको आप देखिए कि आप इसकी लंबाई नब्बे बत्तीस साठ अंश है, तो इसको नाप मापने के बाद ये नब्बे अंश आया। तो ऐसे त्रिभुज सम जिसका कोई एक कोण समकोण हो, समकोण त्रिभुज कहलाता है। दूसरा इसके बाद है, तीसरा है अधिक कोण त्रिभुज। अधिक कोण त्रिभुज का मतलब है कि अधिक कोण, ये त्रिभुज का सिंबल है। अधिक कोण त्रिभुज का मतलब हुआ कि ऐसी ऐ, ऐसा जो कोण, ऐसा कोई जो त्रिभुज है जिसका एक कोण अधिक कोण हो। ये नाप मापा करके उदाहरण दिया गया है कि एक सौ तीस अंश बीस अंश तीस अंश, तो एक कोण एक सौ तीस अंश है, अधिक कोण है, तो वो क्या है? ऐसे त्रिभुज जिसका एक कोण अधिक कोण हो, अधिक कोण त्रिभुज कहलाता है। इसके बाद आपको ये चार्ट भरना है जिसके आधार पर आपको बताना है कि ये त्रिभुज कौन सा प्रकार है, कोणों के आधार पर न्यून कोण, समकोण त्रिभुज या अधिक कोण त्रिभुज। तो इसको आप देख लीजिए, इसको बताइएगा। इसके बाद हम अगले पेज पे चलते हैं जिसमें हमें ये बताया जाएगा कि हमने आपने क्या-क्या सीखा है। तो इसको आप ध्यान से देखिए, आपने क्या सीखा। आपने यहाँ त्रिभुज क्या होता है इसको सीखा है, कोण त्रिभुज के कितने प्रकार होते हैं और वो लंबाई के, के आधार पर और कोण के आधार पर। उसके बाद ये अभ्यास करिए, अभ्यास ध्यान से करिएगा, अभ्यास करके मुझे बताइए कि आपको क्या समझ में आया क्या नहीं। देखिए, समझिए, बताइए। चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।